Hello students, welcome to uptreetechnologies. आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग सीखेंगे Arduino interface with T V remote sensor. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग tinkercad ओपन करेंगे। यहाँ पर हमने tinkercad में प्रोजेक्ट का नाम लिख दिया है। अब हम यहाँ पे कंपोनेंट सर्च करेंगे, Arduino Arduino U N O हमने ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया है। अब इसके बाद हम लोग सर्च करेंगे टीवी रिमोट सेंसर। इसको I R sensor भी हम लोग कहते हैं, I R remote sensor भी बोलते हैं। देखिए इसके अंदर थ्री पिन होती है, एक आउटपुट पिन और एक जी एन डी पिन और लास्ट वाली पावर। पावर मतलब Arduino की फाइव वोल्ट। अब ये हम लोग Arduino की फाइव वोल्ट से कनेक्ट कर देते हैं। ये हमने Arduino की फाइव वोल्ट से कनेक्ट कर दिया है। अब इसका हम लोग कलर भी चेंज कर देते हैं, इसको करते हैं रेड। देखिए इसकी मिडिल पिन हमारी जी एन डी है, तो इसको जी एन डी से हम कनेक्ट कर देते हैं, मतलब नेगेटिव पिन से। इसको हम ब्लैक कर देते हैं। अब देखिए ये आउटपुट पिन है। आउटपुट पिन हम लोग Arduino की डिजिटल पिन से कनेक्ट करते हैं, डिजिटल पिन अलेवन। या अलेवन हमने क्यों लिया है, अलेवन इसलिए किया है, अलेवन हम प्रोग्राम में डिफाइन कर देंगे अलेवन पिन। वायर को अगर सीधी करना है, वायर पे क्लिक करिए, ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए ये दोनों तरफ जब डायरेक्शन स्ट्रेट रहे तो समझिए आपकी वायर एकदम स्ट्रेट है, नहीं आ रहा है तो आपकी वायर स्ट्रेट नहीं है। ये हमने कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेते हैं रिमोट भी। ये हमने रिमोट को भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिए। अब हम लोग कोड सेक्शन में जाते हैं, पहले कोड देखते हैं, कोड को समझते हैं। इसे हमारा कोड है। ये फर्स्ट वाली लाइन जो है, सबसे फर्स्ट लाइन क्या है, ये हमारी लाइब्रेरी है, रिमोट की लाइब्रेरी है। इसके बाद हम लोगों ने डिफाइन किया है I R remote किस पिन पे कनेक्ट है, अलेवन पिन पे। ये देखिए हमने एस को एक इनिशियलाइज वर्ड ले लिया एस, फिर I R receive, receive pin, receive पे पिन कराया है, डिकोड किया है। इसके बाद देखिए ये वॉइड लूप के अंदर हम लोगों ने क्या है, serial dot begin nine six double zero, ये हमारी बर्थ रेट होती है। फिर हमने जब प्रोग्राम स्टार्ट होगा सीरियल मॉनिटर पे लिखेगा इनेबल I N R, फिर रिसीव, फिर इनेबल हो जाएगा। इसके बाद वॉइड लूप में हमने क्या किया है, जो रिजल्ट आए रिजल्ट I R sensor में डिकोड हो। तो देखिए एस हमने यहाँ पे लिया है, इनिशियलाइज किया था एस, तो ये रिमोट सेंसर की वैल्यू हेक्स फाइल में एस के अंदर स्टोर होगी। उसके बाद उसी एस को हम लोग ने सीरियल मॉनिटर पर प्रिंट कर दिया है। फिर टेन सेकेंड का डिले, इस कोड को कॉपी कर लेते हैं हम कोड हमने डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप कोड वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में कोड की लिंक दी हुई है। ये पुराने कोड को हम डिलीट करेंगे। यहाँ से हमने कोड को पेस्ट कर दिया है। कोड पेस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, स्टार्ट सिमुलेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम लोग सीरियल मॉनिटर ओपन कर लेंगे। सीरियल मॉनिटर ओपन करने के बाद हम जब रिमोट में प्रेस करेंगे तो यहाँ देखिए वैल्यू जनरेट होगी। देखिए हमने पावर पिन को प्रेस किया तो इसका नंबर है यहाँ आ गई टू फाइव फाइव। इसे देखिए सेकेंड बटन का अलग वैल्यू है, थर्ड की अलग, फोर्थ की, ये फिफ्थ, सिक्स्थ। जैसे टू प्रेस किया अलग वैल्यू, वन प्रेस किया अलग वैल्यू। इसी तरीके से जो हमारा टीवी से हम लोग चलाते हैं, ऑपरेट करते हैं, तो एक पर्टिकुलर उस नंबर की वैल्यू ऑलरेडी स्टोर रहती है। हम लोग रिमोट कंट्रोल कार चलाते हैं तो कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो उसमें एक वैल्यू जनरेट होती है, उससे हमारी कार ऑपरेट होती है। रिमोट कंट्रोल जितने भी चीज़ हैं, रिमोट के पर्टिकुलर बटन की वैल्यू होती है जो हम लोग if condition में स्टोर करेंगे। बहुत ही सिंपल है रिमोट कंट्रोल। वायरलेस आपको कोई भी चीज़ ऑपरेट करनी है तो आप रिमोट से ऑपरेट करते हैं। आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग इतना ही सीखेंगे। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम लोग बनाएंगे T V remote control L E D. Please like, comment and subscribe to this channel. Thanks for watching this video.